नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ शशि। मेरे YouTube channel BeSmartWithShashi में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मिट्टी के बर्तन में खाना बना रहे हैं या फिर मिट्टी के बर्तन खरीद कर लाने वाले हैं तो यह वीडियो आपके काम का हो सकता है। इस वीडियो में मैं मिट्टी के बर्तनों का रखरखाव कैसे किया जाए इसकी जानकारी देने वाली हूँ। मेरे पास कुछ मिट्टी के बर्तन हैं। एक ये तवा है, दो हांडी है। इन हांडी में आप दाल चावल सब्जी बना सकते हैं। मार्केट में मिट्टी के कुकर भी आते हैं। इन बर्तनों को आप ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म से ख़रीद सकते हैं या फिर जहां मटके इत्यादि मिलते हैं उन शॉप से भी ख़रीद सकते हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जब भी आप मिट्टी के बर्तन पहली बार ख़रीद कर लाएं तो फिर इन बर्तनों को अच्छी तरह सूखे कपड़े से साफ़ करें। इसमें जितनी भी धूल मिट्टी लगी हो उसे आप अच्छी तरह हटाएं। उसके बाद में इन्हें साफ़ पानी से रगड़ कर धोएं। फिर आप इन बर्तनों को 24 घंटे के लिए पानी में डुबो कर रखें। 24 घंटे बाद बर्तनों को पानी से निकालें और उसके बाद इन्हें धूप में सुखाएं। अगर आपके यहाँ धूप नहीं आ रही है तो आप इन बर्तनों को छांव में भी सुखा सकते हैं। हर बार खाना बनाने से पहले बर्तनों को आप 15 से 20 मिनट के लिए पानी में भिगोएं। इससे बर्तन की लाइफ बढ़ती है। खाली बर्तन को गैस पर बिल्कुल ना चढ़ाएं। तेज आंच पर खाना ना पकाएं। अगर आप तेज आंच पर खाना पकाएंगे तो बर्तन जल्दी ही चटक जाएंगे। खाना बनाने के बाद इन बर्तनों को आप तुरंत पानी में न डालें, क्योंकि गर्म बर्तन को अगर आप पानी में डाल डालेंगे तो सडन टेम्परेचर चेंज होता है। सडन टेम्परेचर चेंज से बर्तन चटक जाएंगे, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें। जब बर्तन ठंडे हो जाएं तो नॉर्मल पानी से धोकर रखें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।